हेलो बच्चों, let's read this question. If b is greater than a then the equation x minus a x minus b minus one is equal to zero has. तो यहाँ पे मैं चारों ऑप्शंस में से सही ऑप्शन बताना है कौन सा होगा। स्टार्ट कर लेते हैं हमारे की कॉन्सेप्ट से। तो यहाँ पे देखो, if if f x is equal to a x square plus b x plus c and a is greater than zero, तो इसका मतलब क्या होगा कि f x is a parabola, is a parabola mouth opening upwards, या डायरेक्टली बोल सकते हैं पैराबोला ओपनिंग, ओपनिंग अपवर्ड्स, ठीक है। तो अब देखो इसको कैसे करेंगे हम। सबसे पहले तो हम लेट कर लेते हैं if f x is equal to हमारे पास है x माइनस ए मल्टीप्लाई में x minus b minus one is equal to zero, ये दिया हुआ है। तो अगर हम x की जगह पे a रख देंगे, ठीक है, तो f ऑफ ए कितना मिल जाएगा हमें। F ऑफ ए का वैल्यू देखो, a माइनस ए यहाँ से जीरो बन जाएगा, पूरा टर्म ही जीरो हो गया, यानी माइनस वन हो गया। इसी तरह f ऑफ बी का जो वैल्यू है वो भी हो गया माइनस वन, यानी कि यहाँ से हम बोल सकते हैं f ऑफ ए का वैल्यू किसके इक्वल आ रहा है, f ऑफ बी के इक्वल आ रहा है। साथ ही साथ अगर हम एफ एक्स को सही से लिखें तो देखो अंदर मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर आ जाएगा, देन माइनस का बी एक्स माइनस का ए एक्स आएगा, तो माइनस एक्स को कॉमन कर लिया, ए प्लस बी बन जाएगा इधर, प्लस का ए बी और minus one is equal to zero. अब इस इक्वेशन को देख के हम पता कर सकते हैं कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, ठीक है, तो वन जो है वो ग्रेटर देन जीरो होता है, इसका मतलब ये पैराबोला माउथ ओपनिंग अपवर्ड्स होगा, ठीक बात है। तो अब देखो इसको बना लेते हैं हम, ये मान लो हमारे पास में वाई एक्सिस है, ये मान लो हमारे पास में एक्स एक्सिस है, तो ये इस तरीके से एक पैराबोला आने वाला है, पैराबोला माउथ ओपनिंग अपवर्ड्स, ठीक है। और ये इसके दोनों रूट्स आने वाले हैं यहाँ पे, मान लो ये अल्फा ये बीटा, ठीक है, ये दोनों रूट्स हैं। अब हमें पता है कि एफ ऑफ ए का वैल्यू माइनस वन है, तो माइनस वन ऊपर तो कहीं पे आएगा नहीं, यहाँ पे माइनस वन यहाँ कहीं पे आने वाला है, ठीक है, ऐसे मान लेते हैं यहाँ कहीं पे आएगा, ये मान लो माइनस वन हमारा, तो पहला जो रूट है वो यहाँ पे आ जाएगा जो कि ए हो जाएगा। अब हमने यहाँ पे ए ही क्यों लिखा, बी, बी क्यों नहीं लिखा, क्योंकि हमें पता है बी ग्रेटर देन ए है, तो बी तो बाद में आएगा ना, एक्स कोऑर्डिनेट बी का जो है वो बाद में आ रहा होगा, यानी यहाँ पे कहीं पे बी आएगा, दोनों का वाई कोऑर्डिनेट तो सेम ही है, यानी कि माइनस वन ही है, ठीक है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि जो एक रूट है ना इसका, वो तो कहाँ से कहाँ तक आ रहा होगा, यानी अल्फा की इंटरवल अगर हम, अगर हम देखें तो माइनस इनफाइनाइट से ए के बीच में, अल्फा तो माइनस इनफाइनाइट से ए के बीच में आ रहा है, ठीक है, और जो बीटा है उसके लिए इंटरवल हम बोल सकते हैं कि वो बी से इनफाइनाइट के बीच में आ रहा है, ठीक है। तो ये इसके लिए हो गया। तो ऑप्शन डी जो है one root in minus infinite to a and other root in b to infinite, ये सही हो गया। I hope you understood this explanation. Best of luck.